चोटी काशी यानि भिवानी से करीब 10 किलोमीटर दूर आस्था का अदबुद और अविस्मर्णिय देवसर्धाम अतुल्य है देवसर्धाम में देश भर से भक्तगन अपनी मन्नते मांगने आते हैं और मंदिर में आकर भक्तों की सारी मुरादे पूरी हो जाती हैं अलोक एक दर्बार के साथ-साथ मंदिर का इतिहास भी बरसों पुराना है करीब 800 साल पहले पहाड़ी के पास जब एक बंजारा अपनी गववें चरा रहा था तो उसकी गववें कहीं खो गई थी रात को सपने में उसे देवी मा ने दर्शन दिये और कहा कि पहाड़ी पर दवी मूर्ती को इस्थापित करवाय जाए तो उसकी गाएं मिल जाएंगी बंजारे ने ऐसा ही किया और उसकी गाएं भी मिल गई तब से माता की वो मूर्ती वही मंदिर में स्थापित है मंदिर में वैसे तो साल भर शद्धालू मातारानी के दर्शन करने आते रहते हैं लेकिन चैत्र शुकलपक्ष और अश्विन शुकलपक्ष में नवरात्रों में देशी नहीं विदेशों से भी शद्धालू मातारानी के दर्शन करने पहुंचते हैं देव सर्धाम में आने वाले सभी यात्रियों को फ्री सेवा दी जाती है शद्धालू के ढहरने के लिए धर्मशाला में फ्री रहने के लिए कमरे दिये जाते हैं इस मंदिर में 24 कर्मचारी न्यूक्त हैं, जो दिन राज से शधालों की सेवा में जुटे रहते हैं। आप भी अगर मातरानी के दर्बार में हाजरी लगाना चाहते हैं, तो भिवानी बस स्टेंड से आटो लेकर मंदिर पहुंच सकते हैं।